नवशकार मिख्षा सिंग बोल्डिसकाई में आपका स्वागत है सिंगर कनिका कपूर का टेस्ट पॉजिटिव आजाने के बाद से वो आईसोलेशन में है लखनव के संजय गांधी पोस्ट गेजुवेशन इंस्टिटूट अफ मेडिकल साइंसेज में वे डॉक्टर्स के निगरानी में हैं वो 20 मार्श 2020 को वहां भरती हुई थी टेस्ट के पॉजिटिव पाए जाने के बाद से कनिका कपूर ने पहली बार इंस्टा पोस्ट किया है उन्होंने इस पोस्ट में अपनी हेल्थ अपडेट दी है कनिका ने एक तस्वीर शेयर की है जिसमें घड़ी की तस्वीर के साथ लिखा है जिन्दगी हमें समय का सही इस्तमाल करना सिखाती है वही समय हमें जिन्दगी की कद्र करना सिखाता है इस पोस्ट के साथ कनिका ने कैप्शन में लिखा सोने जा रही हूँ आप सभी को अपना प्यार भेज रही हूँ, सेफ रहें, आप सभी का मेरी चित्ता करने के लिए शुक्रिया लेकिन मैं ICU में नहीं हूँ, मैं ठीक हूँ, उमीद है कि मेरा अगला टेस्ट निगेटिव होगा अपने बच्चों और फैमिली के बास जाने का इंतजार है, मैं उन्हें बहुत मेस कर रही हूँ बता दे कि इस पोस्ट में कनिका कपूर ने कमेंट सेक्शन को बंद कर रखा है, मतलब उनके इस पोस्ट पर कोई कमेंट नहीं कर सकता खेर शायद कनिका का पूर ने ऐसा इसले किया होगा, क्योंकि इन दिनों उन्हें काफ़े ट्रोल किया जा रहा है जब से उनके टेस्ट पॉस्टिव होने की बात सामने आई थी, उन पर लापर वाही कारोप है रिपोर्ट्स है कि कनिका एरपोर्ट पर बिना जाच कराए वहां से भाग निकली थी आपको कनिका का ये पोस्ट और उनकी ये बात कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पे जरूर बताएं वीडियो को लाइक शेर करें साथ ही चैनल को सबस्क्राइब करना मत भूलिएगा